अब सलाम आलेकूम कैसे आप सब लोग उमीद करती हूँ कि आप सब खैडियस से होंगे तो आज आप लोगों को मेरा कीचन कुछ अलग लग रहेगा इस घर में आने के बाद में मेरी पहली रेसेपी में शूट कर रही हूँ है ना ते तो आज रेसेपी में मैं बनाने वाली हूँ मसाला दाल बहुत ही सिंपल और एजी तरीके से यह दाल बहुत ही चेकपटी सी लगती है खाने में और इसी के साथ में मैं पापर फ्राइ करने वाली हूँ और मिर्ची को भी फ्राइ करने वाली हूँ और इस्टिम राइस के साथ में इसे खाया जाता है जब इसका असली मज़ा आता है जैसे कि आप सबको मालूम है कि मेरे घर का काम चालूए तो इसलिए मैं दुसरे रूम में दुसरी जगा पर सिप्टिंग हुई हूँ और इस जगा मुझे बिल्कुल में रखता है जैसे कि अपना किछन अपना ही होता है दुसरी जगा जाकर हम कुछ काम करने लगे तो नहीं जमता है इसलिए मैं जो सिंपल सी रेसेपी रहेगी जो जचपच से बन जाए जैसे कि दाल चावल हो गया जैसे कि भाजी तरकारी हो गई यह सब रेसेपी मैं बनाऊंगी और आप लोगों के साथ में शेयर करूंगी और बहुत लोगों की यह रिक्वेट भी थी कि आप हमें क्या आप नॉन वेज बता दे कभी वेज भी बताया कीजिए तो अभी वेज वालों के लिए हमें कम से कम अच्छे से अच्छी रेसेपी वेज में डालूगी तो आप लोग मेरे चैनल को लाइट शेयर और सब्सक्राइब करना और मेरे जो नए घर का काम चालो है अगर उसका आपको ब्लॉग देखना है तो आपको मेरे अफ्रोज रेसेपी ब्लॉग पर देखने मिलेगा तो जल से जल जाएए मेरे अफ्रोज रेसेपी ब्लॉग पर मेरे न्यू घर का मसा लीजिए बनाना स्टार्ट करते हैं मैंने यहां पर कुकर करकी हूं गरम हुने के लिए उसके अंदर दालई हो तीन चमच उईल जाएसे कर देंगे और एक चोटा तुकरा अढ्रग का कुचलके यह safe े उसे हम खोड़ा सा अईसे हम फ्राई कर लेंगे हलका सा fry करेंगे जाधा नहीं, तो हमारा लसून जल जाएगा, लसून को हमें बिल्कुल भी जलाना नहीं है, सिर्व बिल्का सा उसका color change करना है इसके साथ में मैं इसमें add करने वाली हूं, करी पत्ता, तो यहां पर मैंने लिए हूँ एक कांटी करीपता, करीपता एट कर देंगे, उसी के साथ में हम इसे फिर से मिक्स कर देंगे, है ना थोड़ा थोड़ा डालते जाना है और मिक्स करते जाना है, घ्यास को हमें मिडियम पे रखना है, बिल्कुल भी घ्यास को हाई पे और स्लो पे रखना नहीं, मिडियम घ्य अच्छी यह दाल बनती है यह दाल अगर आप खाएगे तो इसमें सिप गोश्ट की कमी रहेगी मगद टेक्ट पूरा इसमें डाल गोश्ट का आएगा बहुत ही अच्छा लगता है यह कभी भी आपको जखपट से कोई चीज बनानी है और अच्छी बनानी हो तो इस तरह की डाला बना कर खा सकते जैसी प्याश का कलर हलका हलका सा चेज हो जाएगा तो दो मीडियम साइज के टमाटर बारी कटिंग करके हम इसमें एट कर देंगे इसी के साथ में हम 4-5 हरी मिर्ची बीच में से कटिंग करकर इसको एट कर देंगे हरी मिर्ची आप अपने टेश की साब से डाले जितना आपको तीका पसन है उतना आप दाल सकते हम इसमें थोरी सी लाल मिर्ची का भी इस्तमाल करने वाले है अब इसमें पाउडर मसाले जा अभी थोऊ रसा हम इस Müíर पानी अट करेंगे क्योंकि पानी दलना ज़रूरी है । również मसाले सुखे हो गए है। बगर तेल लगाए हुए सुकी रोटी रेती ना उसके साथ खाना यहां पर मैंने ली हूँ तूर की डाल तूर की डाल मैंने कम से कम पाउ की लो ली हूँ मैं आपको हाथ से बता रही कि मैंने इतिनी ली हूँ मगर मैंने पाउ की लो ली थी इसे मैंने अच्छी तरह से धो ल तो थोड़ी कंस्यूज हो रही है ऐसा मेरे साथ में हो रहा है और दोर से तीन बार मेरा हाथ भी जल चुका है मगर फिर भी मैं अपने आप ध्यान दे के खाना पका रही हूँ अब डाल डालने के बाद में हम इसे अच्छी तर से मिक्स कर देंगे और पाव किलो डाल के लिए मैं इसमें दालूंगी 2 गिलास पानी दालके हम इसे मिक्स कर देंगे और कूकर का धककन लगा देगे गाईज बाद में हमें इसमें डालना है कोतमीर, बस हरा धनिया, मैं कोतमीर बोलती हूँ, आप लोग कोतमीर को क्या बोलते हैं, वो मुझे बताना, मगर हम लोग हरा धनिया बोलते हैं कुकर का ठकन हम लगा देंगे अच्छी तरह से कुकर अगरम ध्यान लगाना अच्छे से और इसकी ले लेंगे शिप 5 सीटी 5 सीटी बाद में मैं आपको बताती हूं यहां पर हम कर लेंगे पापर फ्राइए यह होम में एक पापर है जैसे घर में बनाए हुए पापर है बावी बहुत जल्द आपको मैं घर में कैसे पापर बनाते हैं मैं आपको बताऊंगी क्योंकि मेरी टैरीस बन जाएगी तो मैं टैरीस के ओपर ही पापर बनाना कैसे बनाते हैं वो मैं बताऊंगी ना तो ये होम में पापर मैंने फ्राइ करके ले ली यहां पर मैंने रखी हूँ एक चमच ऑईल गरम होने के लिए और यहां पर मैंने लिए हूँ मिर्च यह लिए हूँ लंबी वाली यह बिल्कुल भी तीकी नहीं होती है मैंने ले ली थी आदा चमर जीरा जीरो को मैंने हलका हलका सा भूल ली थी फिर उसका नमक डालके मैंने उसे अच्छी तरह से कुचल ली कुचलने के बाद में मैं ये जीरा और नमक दोनों मिक्स करके हरी मिर्शियों में भर दूँगी ये मिर्ची जो होती है ना बिल्कुल भी तीकी नहीं होती है ये फीकी वाली होती है मगर खाने में काफी चेक पटी सी लगती है एक बार आप इसे बना कर देखना आपको पता चल जाएगा मिर्ची को बीच में से फार लेना और फारने के बाद में इसके अंदर एक से दो मिलीक लगेगा मिर्च को फ्राइ होने के लिए, यहां में मिर्च फ्राय हो चुकी है, मिर्च को हम निकाल देंगे, निकालने के बाद में इसके ओपर थोड असा लिबू का अरश दाल लेंगे, अगर आप जादा मिर्ची फ्राय कर दें, तो आदे लिम्बो का रस डाल देना मैंने कम क्यों करके इसमें थोड़ असा लिम्बो का रस उपर से निचोर दूँगी और इसे एक बार फिर मिक्स कर लूँगी यहाँ पर हमारा मिर्च फ्राइ भी हो गया पापर फ्राइ भी हो गया और साती में मैंने इल्टिम राइस भी बना कर रेरी कर ली यहाँ पर देखें यहाँ पर मैंने दो गिलास पानी डाल के डाल को रखी थी पकने के लिए अब इस डाल इतनी अच्छी तरह से गल चुकी है कि इससे हमें घोटने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं मैंने एक गिलास पानी डाली और दाल को फिर से रख दी पकने के लिए दाल जब अच्छी तरह से पकने लगेगी तो इसके अंदर हम एक मुटी हरा धनिया बारी कटिंग करके डाल लेंगे दाल में जितना जादा हरा धनिया डालेंगे उतना ही अच्छा इसका फ्लेवर आता है एक बार आप क्राइ करना मैं बोल रही हूँ है न आसिप बराबर आसिप सारी चीज़ें मैं बरोबर बोल रही हूँ आसिप तो चले गए जैसी डाल में उबाल आ जाएगा तो हम घ्यास को बंद करेंगे इसे गरमा गरम सर्फ करना अगर आप चाहो तो इसके उपर दखाने के समय थोड़ा सा घी डाल कर भी अगर आप खाएंगे तो भी आपको बहुत मज़ा आ जाएगा और इसे हम सुकी रोटी के की साथ में से गाता है जो बिल्कूल भी हमने इसकी अंदर टेल नी लगाया था है न हो उठीडें के साथ में क्वाइज के सथ में खातीês मगर अपको राइस के आप क्ला द्चै हूं लाथ यूज करते हैं तो यहां पर मैं सुग है सब्से पहले निकाल लीती हूँ यहां प चैनल पर फॉलो करो लाइक करो शेयर करो सब्सक्राइब करो फिर मिलती हूं में आपको एक अच्छी सी रेसेपी के साथ में बेल आइकन को दमाना भूला मत है ना कि सबसे पहले मेरी रेसेपी आप लोगों को देखने मिलेगी और मेरे घर का काम कैसा चलू है अगर वीडियो देखना है तो मेरे को आप लोग अफरो रेसेपी ब्लॉग में फॉलो कर सकते है नासिफ तनाटन मेरे घर का काम चलू है क्योंकि हम लोग भी एक तनाटन है नासिफ तो चले अलाफीर फिर मिलती हूं एक रेसेपी के साथ में आजाओ खाने का